नमस्कार, मैं हूं नंदिनी, आप देख रहे हैं ThePhuljhari. Indian Premier League यानी IPL 2022 में दो नई टीमों को मौका मिला है। BCCI ने 25 अक्टूबर को Lucknow और ahmedabad की टीमों का ऐलान किया है, जहां एक तरफ Lucknow की टीम को rpsg group के sanjiv goenka ने खरीदा है, तो वहीं ahmedabad की टीम को CVC capital partners ने खरीदा है। इसी के साथ IPL 2022 में 8 नहीं बल्कि 10 टीमें नजर आएंगी। यहाँ हम आपको बताएंगे कि ahmedabad टीम को खरीदने वाली CVC capital company कौन है। चलिए जानते हैं। CVC capital partner private equity firm है, जिन्होंने ahmedabad टीम को खरीदने के लिए लगभग 5600 करोड़ रुपए खर्च किए हैं। इस कंपनी के हेड ऑफिस लंदन में है। साल 2019 के एक डाटा के मुताबिक CVC CApital के पास 75 बिलियन डॉलर के एसेट हैं। दुनिया के अलग-अलग देशों में कंपनी ने करीब 3 लाख कर्मचारी कार्य करता है। साल 1981 में सीवीसी कंपनी की शुरुआत हुई थी और इसके मुख्य अधिकारी स्टीव कॉलेट्स और डोनाल्ड मैक्जी हैं। CVC capital partners ने Spanish football league La Liga F1 और रग्बी लीग में हिस्सेदारी खरीदी हुई है। विश्व भर में इस कंपनी की पहचान अपने शानदार इन्वेस्टमेंट के कारण बनी हुई है। अब CVC capital partners ने IPL में ahmedabad टीम को खरीदा है। देखना यह है कि उनके ये निवेश कितना फायदेमंद होता है। वैसे तो एक रिपोर्ट के मुताबिक साल 2011 के बाद पहली बार 10 टीमें हिस्सा लेंगी। उस समय पुणे वॉरियर्स कोची टस्कर्स के नाम से शामिल थे, लेकिन एक सीजन के बाद कोची को हटा दिया गया। बता दें, IPL टीमों के इस रेस में कल 6 शहरों के नाम थे, जिनमें ahmedabad, धर्मशाला, गुवाहाटी, इंदौर और Lucknow का नाम शामिल है। आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।